बेरंग लिफाफे, भाग तीन। मुझे डर सा लग रहा था कि ये बचपन से क्या जानना चाह रहा है। जिन यादों से मैं बचना चाह रहा था, जिस समय को मैं अपने दिल से निकालना चाह रहा था, ये इंस्पेक्टर वही समय मुझे रिवाइज कराना चाह रहा था। ये सब इतना आसान नहीं था मेरे लिए। शाम के पाँच बज चुके थे, वो दोनों निकल गए थे। आज उन्होंने किसी और से कोई बात नहीं की, जैसे अब उन्हें क्लियर दिख रहा था कि क्या करना है। साथ ही मेरे बारे में हर जानकारी जुटाकर आए थे वो। मुझसे सिर्फ़ कंफर्म कर रहे थे, इसलिए मुझे भी लगा, झूठ नहीं बल्कि वही बोला जाए जो सच है, अन्यथा मुझे भी दिक्कत हो सकती है। मैंने उस दिन किसी से बात नहीं की, सीधा घर पहुँचा और घर पहुंचकर एक पुरानी फ़ाइल निकाली, जिसमें कुछ लेटर थे। उन्हें पढ़ा, कुछ तस्वीरें थीं, उन्हें देखा और कुछ पुरानी किताबों को पलटता रहा, जिनके सहारे मैं अपने अतीत को अक्सर जिया करता था। बहुत दिनों के बाद मेरी कोई रात इस तरीके से गुजरी थी जब मैं सिर्फ़ यादों में जी रहा था। पिछले आठ दस साल में मैं इस दौड़ भाग वाली ज़िंदगी से मिलने की कोशिश कर रहा था या लगभग उस जैसा हो चला था। रात में पता नहीं कब मुझे नींद आई और सुबह अलार्म के हिसाब से जागकर मैं उस दिन फिर ऑफ़िस पहुँच गया। मेट्रो में जाते समय रितु और जसविंदर दोनों से उसी तरीके से मुलाकात हुई जैसे हर रोज होती थी, पर उस दिन औपचारिक गुड मॉर्निंग के अलावा कोई बात नहीं हुई। बीच में किसी लड़की को देखकर जसविंदर ने मज़ाक करके माहौल हल्का करने की कोशिश की और कहा, इस सर्दी में भी फ़ैशन की पड़ी है लोगों को, पर मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। जैसे मैंने सुना ही ना हो, बस वो दोनों हँसते रहे। आज बिना चाय पिए ही मैं ऑफ़िस जा पहुँचा। उस दिन वो दोनों पुलिस वाले काफ़ी लेट आए। आज दोनों बिना वर्दी के थे। शायद वर्दी का काम हो चुका था और अब उन्हें हमारे ऑफ़िस में लोग पहचानने लगे थे। वो दोनों भी दिल्ली को पहचानने लगे थे और लगभग एक बजे आकर मेरे ऑफ़िस में बैठ गए। रोज की तरह नेहा ने कुछ डॉक्यूमेंट्स निकाले और अपनी स्टेनो वाली पेंसिल निकालकर बैठ गई। जैसे कोई बच्चा टीचर के बोलने से पहले कॉपी खोलकर बैठ जाता है, क्योंकि वो जानता है लिखना तो है ही। हाँ तो शुरू करें, इंस्पेक्टर ने कहा। मैंने कहा, एक सवाल पूछ सकता हूँ? जी बिल्कुल, आपका ऑफ़िस है, हम तो मेहमान हैं, इंस्पेक्टर ने मुस्कुराते हुए कहा।
27 december 2019 और 4 जनवरी 2020 को आपने मेरा फ़ोन रिकॉर्ड करने या हैक करने की कोशिश की थी। इंस्पेक्टर ने नेहा की तरफ़ देखा और वो तुरंत जवाब में बोली, जी हाँ। आपको पता है ये गैर कानूनी है? आप प्राइवेसी को इस तरह भंग नहीं कर सकते। तब भी आपने ऐसा किया। हम हर किसी के साथ ऐसा नहीं करते। कई बार टेक्नोलॉजी की मदद ली जाती है, जिससे हमें केस में मदद मिल सके। हमें किसी की व्यक्तिगत जानकारी से कोई मतलब नहीं होता। हम सिर्फ़ केस के नज़रिए से देखते हैं और हर व्यक्ति के लिए कोर्ट से परमिशन लेना संभव नहीं होता। इंस्पेक्टर ने सफ़ाई पेश की। क्या मैं जान सकती हूँ कैसे पता चला आपको और हम ट्रैक क्यों नहीं कर पाए? नेहा ने पूछा। ठीक लगा तो बाद में बताऊँगा। अभी सिर्फ़ अपने केस पर बात करें तो अच्छा है, मैंने उनकी आँखों में देखते हुए कहा। कुछ देर खामोशी रही। इसके बाद मैंने बोलना शुरू किया।